Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज पढ़ते हैं क्लास 10 English का चैप्टर ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया का part 1, a baker from goa। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है guys. Even glimpses of India पूरा का पूरा टॉपिक ही हमारा इंटरेस्टिंग है। पहला पार्ट जो है इसमें baker from goa पढ़ेंगे, दूसरे पार्ट में पढ़ेंगे कूर्ग के बारे में और तीसरे पार्ट में पढ़ेंगे टी फ्रॉम असम। ठीक है, तो इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। पहले पार्ट में आज हम डिस्कस करेंगे अ baker from goa। हम इस चैप्टर में गोवा के बेकर्स के बारे में जानने वाले हैं। baker कौन? वो जो ब्रेड बनाते हैं ना, स्वीट स्वीट केक्स बनाते हैं, जो सब टेस्टी टेस्टी चीजें बनाते हैं, वो हो गए baker। तो पढ़ते हैं गोवा में जो बेकर्स हैं ना गाइस, वो बहुत समय से बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बे-, गोवा की सोसाइटी में एंड इवन आज भी करते हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे गोवा के बेकर्स के बारे में। तो guys you know that goa पे काफ़ी समय तक आकर पोर्चुगीज़ ने रूल करा। तो गोवा ना पोर्चुगीज़ की कॉलोनी थी काफ़ी समय तक। तो अगर आपको पता है तो अपनी जनरल नॉलेज के लिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कितने समय तक पोर्चुगीज़ ने गोवा को रूल करा। तो जब कोई कंट्री किसी एरिया पे इतने समय तक आके रूल करती है तो उनके कल्चर की इन्फ्लुएंस उस एरिया में ज़रूर दिखाई देती है। वही हम इस चैप्टर में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, पोर्चुगीज़ कल्चर की इन्फ्लुएंस ऑन गोवा। ठीक है, तो विद दिस कंटिन्यू करते हैं अपने चैप्टर को, अ baker from goa। ये जो चैप्टर है ना, ऑथर इसमें हमारे को गोवा के बेकर्स के बारे में बताने वाले हैं, अपने बचपन की बातें याद करने वाले हैं कि जब वो छोटे थे उनके घर के बाहर baker जब ब्रेड बेचने आता था तो वो मज़े से उस ब्रेड को खाते थे एंड ऑल that. वो एक तरीके से अपने चाइल्डहुड में भी हमारे को लेके जाएंगे और अभी गोवा में बेकर्स की क्या इंपॉर्टेंस है ये भी बताएंगे। तो चैप्टर बहुत छोटा सा और बहुत इंटरेस्टिंग सा है। अब ये जो ऑथर है इनका नाम आप मुझे बताओ कमेंट्स में, क्योंकि गाइस एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कई बार, name the author of this chapter, तो वो तुम मुझे कमेंट्स में बताओ, याद हो जाएगा तुम्हें अभी के अभी। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना छोटा सा प्यारा सा chapter a baker from goa। ठीक है, अब पोर्चुगीज लोगों ने बहुत समय तक रूल करा, कहाँ पे? गोवा पे। पोर्चुगीज तो चले गए बट उनकी culture influences are still there, उनके कल्चर की इन्फ्लुएंस गोवा में अभी भी देखी जाती है। तो ये notes देख रहे हो, अगर ये notes आपने रीड कर लिए तो आपकी एनसीईआरटी पूरा चैप्टर पढ़ लिया ये समझ लो। तो ये notes जो है इनको नोट डाउन कर सकते हो, रीड करते रहो साथ साथ। तो गाइस ऑथर जैसे ही चैप्टर शुरू करते हैं वो बताते हैं कि उनके आके जो एल्डर्स हैं ना गोवा के, वो नोस्टाल्जिया में चले जाते हैं। नोस्टाल्जिया पता है ना, पुराने दिनों को याद करना शुरू कर देते हैं। अरे पोर्चुगीज़ के ज़माने में तो ऐसा होता था, जैसे आपके दादा दादा नाना नानी भी याद करते होंगे, अरे हमारे ज़माने में तो ऐसा होता था, खुश हो जाते हैं अपने ज़माने की बातें याद करके। वैसे ही ये जो गोवा के एल्डर पीपल हैं वो पोर्चुगीज़ के दिनों को याद करते हैं। और सबसे ज़्यादा पता है क्या याद करते हैं पोर्चुगीज़ के दिनों का? पोर्चुगीज़ की famous loaves of bread. Loaves of bread मतलब ब्रेड, पोर्चुगीज़ की ब्रेड को बहुत याद करते हैं ये, क्योंकि वो बहुत टेस्टी होती थी। एंड रोज सुबह उनके यहाँ पे baker आता था ब्रेड बेचने के लिए। तो पोर्चुगीज़ के बड़े-बड़े जो लोग हैं, एल्डर्स जो है, वो उन दिनों को याद करते रहते हैं।
तो ऑथर ने एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे लिखी है जो हमें एग्जाम के लिए या समझ में आनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है आपकी बार कहीं से भी क्वेश्चन बन के आ जाते हैं आपके। तो ऑथर ने देखो यहाँ पे एक लाइन बोली हमें, eaters of loaves might have vanished but the makers are still there. Eaters of loaves कौन थे भाई? पोर्चुगीज ब्रेड कौन खाता था? पोर्चुगीज लोग खाते थे, तो वो तो वैनिश हो गए। वैनिश मतलब गायब हो जाना होता है, तो भाई पोर्चुगीज तो गायब हो गए, but the makers are still there. Maker कौन होता है ब्रेड का? ब्रेड बनाता कौन है? अरे baker बनाते हैं। तो ऑथर ने हमें कहा कि चाहे पोर्चुगीज लोग चले गए, बट जो पोर्चुगीज ब्रेड बनाने वाले बेकर्स हैं वो अभी भी गोवा में हैं। गोवा में गाइस अभी भी मिक्सर्स मौजूद है। मिक्सर कौन होते हैं? वो जो आटा गूंथते हैं ना, मिक्स करते हैं ब्रेड बनाने के लिए वो, और मोल्डर जो उसको आटे को कट करते हैं शेप्स में जिससे ब्रेड बन पाए, और baker जो उस आटे को जो कट कर रखा होता है उनको जो है, अ, भट्टी में डालते हैं और फिर फ्रेश फ्रेश ब्रेड बेक होके आ जाती है। वो सब अभी भी गोवा में है। जितनी भी भट्टियां हैं ना, भट्टियों को क्या कहते हैं? देखो फर्नेस, ठीक है। They still exist in Goa, age old. Portuguese के ज़माने की जो भट्टियां हैं वो अभी भी गोवा में हैं और उनकी आग बुझाई नहीं गई है। The fire in the furnaces have not extinguish. Extinguish मतलब बुझाई नहीं गई है। अभी भी गोवा में रोज ब्रेड बनती है उन्हीं पोर्चुगीज के ज़माने की बेकरियों में। पहले फादर्स उस बिजनेस को कंटिन्यू करते थे, अब उनके आगे वाली जनरेशन जो लड़के हो गए उन्होंने इस फैमिली प्रोफेशन को कंटिन्यू करा और वो बेकरी बिजनेस जो है ब्रेड बनाने का चला रहे हैं। अभी भी सुबह गोवा की सड़कों पे, गोवा के जो हाउस होल्ड हैं उनके बाहर जो है उनको सुनाई दे जाती है थर्ड और जिंगल की बात। अब थर्ड और जिंगल यार है आपके घर के बाहर जब कोई सामान बेचने आते तो वो टिंग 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 घंटी नहीं बजाते, वैसे ही बेकर्स भी एक स्पेशल टाइप का म्यूजिक बजा के आते थे जिसके बारे में आगे भी हम पढ़ेंगे। तो मतलब ये है कि गोवा में अभी भी पोर्चुगीज ब्रेड बहुत फेमस है, बेकर्स की इंपॉर्टेंस है अभी भी गोवा की सोसाइटी में। तो ये हमें ऑथर ने बताया। अब ऑथर हमें अपने चाइल्डहुड में भी लेके जाएंगे कि उनके चाइल्डहुड में baker कैसे होते थे, कैसे आते थे, ठीक है। तो चलो चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। अब एक चीज़ और याद रखो कि गोवा में baker को baker नहीं बोला जाता है, पैडर बोला जाता है। क्या? P A D E R, पैडर। तो याद कर लेते हैं, ईजी है हमारे लिए। तो यहाँ तक आपको चैप्टर समझ में आ गया, तो चलो कंटिन्यू करते हैं अपने चैप्टर को।
ठीक है।
अब चैप्टर में हमें पढ़ना है author remembers his childhood in Goa. तो वो अपने चाइल्डहुड को याद कर रहे हैं। तो ऑथर हमें कहते हैं कि baker हमारे ज़माने में हमारा एक फ्रेंड भी होता था, कंपेनियन भी होता था और गाइड भी होता था। तो इन तीनों को याद कर लो, मे बी आपको टू मार्कर में क्वेश्चन आ जाए कि ऑथर ने baker को क्या बोला था, अपना फ्रेंड भी बोला था, गाइड भी बोला था एंड कंपेनियन भी बोला था। ऑथर बताते हैं baker दिन में दो बार आता था। दो बार कैसे आता था? एक बार तो सुबह सुबह आता था, ब्रेड की टोकरी भरी हुई लेकर आता था और वापसी पे उन्हें दिखता था वो खाली टोकरी वापस ले जाते हुए। समझ गए? जैसे आपके घर के पास सब्जी वाले आते हैं ना, सुबह उनका ठेला भरा हुआ होता है, सब्जी होती है, वापसी पे आप उन्हें जाते हुए देखते हो ठेला खाली होता है। वैसे ही ऑथर कैसे देखते थे, सुबह सुबह baker की ब्रेड भरी होती थी, वो ब्रेड की बास्केट लेके जा रहा होता था, वापसी पे खाली बास्केट लेके आ रहा होता था, ठीक है।
एंड ये देखो मैंने फ़ोटो भी लगाई है, अभी इसको आगे समझाऊंगी। ये वाले baker हैं और ये देखो इनकी बास्केट है। सुबह भरी हुई ब्रेड की बास्केट ले जाते थे, वापसी पे खाली लाते थे, ठीक है। और जैसे ही baker आते थे ना तो उनकी जिंगलिंग साउंड आती थी, वो अपने साथ में जिंगलिंग साउंड क्रिएट करते हुए आते थे, तो वो आवाज़ सुन के सारे बच्चे उठ जाते थे। जैसे आपके घर के बाहर सब्जी वाले आते हैं, कोई आते हैं, तो देखा रूम तक आवाज़ अपने आप पहुँच जाती है, समझ में नहीं आता कैसे हमारे रूम तक आवाज़ पहुंच जाती है। वैसे ही ऑथर बताते हैं कि हम बच्चे सो रहे होते थे और सुबह सुबह baker आता था तो उसकी जिंगलिंग वाली आवाज़ सुन के हम सब बच्चे उठ जाते थे। अब उन्होंने हमें कहा कि हम क्यों उठते थे बच्चे, क्या हम बच्चे जो है ब्रेड लोव्स खरीदने के लिए उठते थे, ये ब्रेड खरीदने के लिए उठते थे? तो ऑथर कहते हैं नहीं नहीं, हम ब्रेड खरीदने के लिए इतना एक्साइटेड नहीं होते थे, हम तो एक स्पेशल टाइप की ब्रेड, जो एक मीठी ब्रेड होती थी जिसको ब्रेड बैंगल्स कहते हैं। ये देखो आप, children went for the bread bangles, sweet bread, एक गोल गोल स्वीट स्वीट ब्रेड होती है। अभी मैंने आगे फोटो लगाई, ये देखो ये। तो ऑथर ने कहा जो सुबह सुबह जब बच्चों को आवाज़ आती थी म्यूजिक की, अरे baker आ गया, अरे baker आ गया, तो वो कहते हैं कि हम लोग ब्रेड खरीदने नहीं जाते थे, नहीं, वो baker अपने साथ में एक ये स्वीट वाली ब्रेड भी लाता था, तो बच्चे तो एक्साइटेड होकर भाग के इस ब्रेड को खरीदने के लिए जाना चाहते थे, ठीक है। अब जो सिंपल वाली ब्रेड होती थी ना, ब्रेड लोव्स, वो कौन खरीदता था? वो जो हाउस की सर्वेंट होती है ना, मेड सर्वेंट, वो खरीदते थे। अब आप याद रखो ये कि goa में उन्होंने इस लैंग्वेज में अपने बता रखा है कि क्या बोला जाता है मेड सर्वेंट को, तो आप यहाँ देख सकते हो लोव्स, जो ब्रेड लोव्स है, जो रोटी के साथ खाई, जैसे हम लोग फुल्का खाते हैं ना, चपाती खाते हैं, वैसे ही वो लोग ये ब्रेड वाली लोव्स खाते हैं। तो वो तो पास्काइन और बास्ताइन, पास्काइन और बास्ताइन मतलब एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है वो, हु इज पास्काइन और बास्ताइन, तो मेड सर्वेंट। तो मेड सर्वेंट खरीद लेती थी सिंपल वाली ब्रेड। और बच्चों को किस बात की एक्साइटमेंट थी, अरे वो गोल वाली, वो बैंगल वाली ब्रेड खरीदनी है, मीठी वाली, हम तो वो खाएंगे, ये, ये इसमें इंटरेस्ट नहीं था उनको इतना, वो तो मेड ले जाती थी। अब ऑथर बताते हैं कि baker आता कैसे था। तो baker अपनी म्यूजिकल एंट्री करता था, झंग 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 ऐसी आवाज़ करते हुए baker आता था। वो आवाज़ कैसे आती थी? वो उसके स्पेशल मेड बैम्बू से आती थी, ठीक है। अब बैम्बू कहाँ है? ये देखो गाइज, ये देखो मुझे एक पिक्चर मिल गई है, देखो ये goa के बेकर्स हैं, पैडर कह सकते हैं हम। ये देख रहे हो, ये कैसा अपने साथ में बैम्बू लेकर आते थे। ये इतना स्पेशल बना होता था कि जब इसको ऐसे बीट करा जाता था तो इससे झंग झंग आवाज़ आती थी, ठीक है। तो जब भी जो है baker आता था सुबह सुबह गली में ब्रेड बेचने के लिए, तो वो इस बैम्बू से झंग झंग आवाज़ निकालता था, ठीक है। और ऑथर बताते हैं कि उसका एक हाथ तो बैम्बू पे होता था और एक हाथ उसकी बास्केट को हैंडल करता था। और जब जो है लेडीज उससे ब्रेड खरीदने जाती थी baker से, तो baker सबसे पहले जो लेडी ऑफ द हाउस होती थी उनको गुड मॉर्निंग ग्रीट करता था। जैसे आपके यहाँ भी होता होगा, अगर बाहर सब्जी वाले आते हैं भैया, तो आप जब उनसे लेने जाते हो सब्जी तो पहले नमस्ते करते हैं ना, वो वैसे ही baker भी जो होते थे जब वो ब्रेड बेचने आते थे तो लेडी ऑफ द हाउस को पहले गुड मॉर्निंग ग्रीट करते थे। अब पता है क्या होता था, यहाँ पे ऑथर बताते हैं कि हम बच्चे बच्चे भी जो पीछे पीछे चले जाते थे baker की ब्रेड्स देखने के लिए, तो हमें तो थोड़ा सा डांट फटकार के साइड कर दिया जाता था कि नहीं नहीं पहले ब्रेड खरीदने दो। बट ऑथर बताते हैं हम बच्चे भी मानते नहीं थे, हम कभी रेलिंग के ऊपर चढ़ जाते थे, कभी स्टूल के ऊपर चढ़ जाते थे, बेंच के ऊपर चढ़ जाते थे, और वो जो baker है उसकी बास्केट के अंदर झांकते रहते थे कि वो क्या लेकर आया है। जैसे आप देख सकते हो ना, baker क्या करता था, इस बैम्बू के ऊपर अपनी बास्केट रख देता था और उनको ब्रेड देनी शुरू कर देता था।
तो बच्चों की हाइट तो
तो छोटी होती है, उन्हें दिखता नहीं था। तो ऑथर बताते हैं कि हम ना गिव अप नहीं करते थे। देखो आप यहाँ वो उन्होंने लिखा है but children did not give up, बच्चे गिव अप नहीं करते थे। वो या तो किसी बेंच पे चढ़ जाते या फिर पारापेट, पारापेट मतलब लेयरिंग पे से ना ऐसे झाँकते रहते थे, क्या लाया baker, क्या लाया, देख तो ले हम लोग। और यूजुअली उनको क्या साइड कर दिया जाता था, अरे हमें पहले ब्रेड खरीदने दो, बाद में तुम अपना काम करना। बट ऑथर बताते हैं कि हम सब बच्चे जो हैं baker की बास्केट में झाँकते थे। और फिर लिखते हैं कि मुझे अभी भी अगर मैं उन दिनों को याद करता हूँ कि कैसे हम baker की बास्केट में झाँका करते थे, तो अपने आप ही मेरे को वो जो ब्रेड लो उसकी फ्रेगरेंस थी ना, खुशबू थी, वो मेरे नाक में आ जाती है। जैसे अगर आपकी कोई फेवरेट डिश होगी, अगर आप उसके बारे में सोचते भी हो तो उसकी खुशबू आपको आ जाती है ना, वैसे ही ऑथर बताते हैं, वो हमें अपने चाइल्डहुड के डेज बता रहे हैं, वो बताते हैं कि जब मैं दे-, सोचता हूँ ना उन दिनों के बारे में कि हम कैसे रेलिंग पे चढ़ के baker की बास्केट को ऐसे झाँकते थे, तो मुझे अपने आप खुशबू आ जाती है baker के ब्रेड्स की। तो देखो कितनी इंटरेस्टिंग स्टोरी है ये। अब ऑथर बताते हैं कि ये जो ये ब्रेड होती थी ना, इसको किसके साथ खाया जाता था, इसको गर्म चाय के साथ खाया जाता था, ठीक है। तो गर्म चाय पीते थे और ये वाली ब्रेड खाते थे। तो ऑथर कहते हैं कि हम जो बच्चे थे ना, जैसे सुबह सुबह हमने देखा सो के उठे हम और पता चल गया अरे baker आया, चलो भैया ब्रेड खरीदते हैं। वो कहते हैं कि ब्रेड लेने के बाद हम इतना भी केयर नहीं करते थे कि अपने टीथ ब्रश कर ले और फिर ब्रेड खाएं। नहीं नहीं, हम ब्रश नहीं करते थे, ब्रश करने में तो इतना टाइम लग जाता, मैंगो की लीफ को धो और फिर उससे जो है टूथब्रश बनाओ फिर ब्रश करो, उससे अच्छा तो हम लोग क्या करते थे, डायरेक्ट ब्रेड खाने लगते थे। तो यहाँ कंफ्यूज मत होना, ऑथर ने बताया है that we did not even care to brush our teeth और वॉश आवर माउथ प्रॉपरली। हमें इतनी जल्दी होती थी, जैसे आपकी कोई फेवरेट डिश आ जाए तो छोटे होते हुए बच्चे ऐसे करते हैं, उनसे वेट नहीं होता है, हमें तो अभी खाना है, ब्रश करने में तो बहुत टाइम लग जाएगा, हमें तो अभी खाना है। तो ऑथर कहते थे कि हम बच्चे जो है बिना ब्रश करे बिना मुँह धोए जो है ब्रेड खाना स्टार्ट कर देते हैं और कहते हैं वाई शुड वी, हम करें भी क्यों, who would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush. अब देखो साउथ इंडिया में ना, वहाँ नीचे साउथ एरिया जो है हमारे इंडिया का, वहाँ पे टूथब्रश बनाने के लिए जो मैंगो की लीव्स होती है उनको यूज़ करा जाता है। जो मैंगो की लीव्स होती है उनका मिडरिब हटा के उसको रोल करके ऐसे वो टूथब्रश बनाया जाता है। अब वो टूथब्रश बनाने में इतना टाइम लगता, तो ऑथर कहते हैं हमसे वेट नहीं होता था, हम तो जो है भाग जाते थे ब्रेड खाने के लिए। और आगे कहते हैं and why it was necessary at all, क्या टाइगर कभी शिकार करने से पहले अपना ब्रश करता है? नहीं ना, तो हम भी ऐसी जो है ब्रेड पे टूट पड़ते थे। और वैसे भी जो हॉट टी हम ब्रेड के साथ पीते थे वो एनफ थी सब कुछ जो है अच्छे से क्लीन करने के लिए। तो ऑथर ने देखो हमें बचपन में अपने, मुझे तो ऐसे ही लग रहा है कि ऐसा लग रहा है कि हाँ वी कैन सी एवरीथिंग कि कैसे ऑथर के घर के बाहर जो है baker आता होगा झंग झंग आवाज़ क्रिएट करते हुए अपने बैम्बू से ब्रेड बेचने के लिए, फिर बच्चे बाहर रेलिंग पे जाके खड़े हो जाते होंगे, जो हाउस की मेड सर्वेंट जो होते हैं वो जाके ब्रेड खरीदते होंगे और बच्चे ऊपर से कहते होंगे अरे हमें वो छोटी वाली ब्रेड दे दो, गोल वाली ब्रेड दे दो, ठीक है। और फिर जब ब्रेड आती थी तो बच्चे रुकते नहीं थे, बिना ब्रश करे ब्रेड खाना शुरू कर देते थे और हॉट टी पीते थे। तो यू कैन इमेजिन, जैसे आप ऐसे इमेजिन करोगे तो चैप्टर और अच्छे से समझ में आएगा। सब्जेक्टिव एग्जाम हो या ऑब्जेक्टिव एग्जाम हो, उसमें आप अपनी थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन जब आएँगे तो उन्हें सॉल्व कर पाओगे। तो यहाँ तक ऑथर ने अपना बचपन हमें बता दिया कि उनकी कितनी प्यारी प्यारी यादें जुड़ी हैं baker से, पैडर से, जो वो ब्रेड्स बेचते थे उनसे। अब ऑथर ने इंपॉर्टेंस बताई है ब्रेड की इन द मैरिज सेरेमनी। तो ऑथर बताते हैं मैरिज सेरेमनी जो है इनकम्प्लीट है विदाउट बोल। बोल क्या है? एक स्वीट ब्रेड होती है, उसको बोल कहते हैं। तो वो कहते हैं baker ना गोवा के विलेजेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे, चाहे शादी हो, चाहे क्रिसमस हो, चाहे कोई भी फेस्टिवल हो, बेकर्स की इंपॉर्टेंस ज़रूर थी क्योंकि उनकी बनाई हुई डिशेस, उनके बनाई हुई ब्रेड्स उन दिनों पे सब खाते थे, ठीक है। जब डॉटर की एंगेजमेंट होती थी, लड़की की जब सगाई होती है, तो जो लड़की की मम्मी होती है वो स्पेशल टाइप के सैंडविचेस बनाती है। तो एग्जाम में डायरेक्ट आपको क्वेश्चन आ जाए हो सकता है कि write the importance of bread in the goa during festivals. तो आपको पहले बोल के बारे में लिखना होगा कि स्वीट ब्रेड बोल जो है वो खाई जाती है मैरिजेस में, मैरिज उसके बिना, शादियाँ उसके बिना इनकम्प्लीट है। दूसरा क्या कि डॉटर के एंगेजमेंट पे जो लेडी होती है घर की, वो क्या बनाती है, एक स्पेशल टाइप के सैंडविचेस बनाती है। और क्रिसमस और बाकी फेस्टिवल्स पे केक और बोलिनास खाए जाते हैं, केक और बोलिनास, ठीक है। तो इसलिए guys presence of bakers furnace in a village was essential. इसलिए baker की भट्टी होना, फर्नेस मतलब भट्टी, baker की भट्टी होना एक विलेज में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो यहाँ हमने देखो ये तीन लाइन में आपका ये पूरा कंप्लीट हो गया। तो इसके notes जो हैं आपको मेरे INSTAGRAM ID पे भी मिल जाएंगे अगर आपको ये notes चाहिए तो। मैंने अपलोड कर दिए ये सारी स्लाइड्स और जो है आप इन्हें नोट डाउन भी कर सकते हो। अब आगे मूव करते हैं गाइज अबाउट द baker. अब ऑथर ने हमें baker की इंपॉर्टेंस बता दी। अरे baker हमारे को टेस्टी टेस्टी ब्रेड खिलाते थे, शादियों में वो हमारे लिए सामान बनाते थे। अब उन्होंने यहाँ पे हमें baker के बारे में बताया। तो ऑथर ने बताया कि baker उनके ज़माने में एक पेक्यूलियर ड्रेस पहनते थे जिसको कबाई बोला जाता है। क्या कबाई? जैसे हम लोगों की ड्रेसेस नहीं होती, कुर्ता पजामा साड़ी, वैसे ही ये एक ड्रेस है जिसे कबाई बोला जाता है। ये क्या होती है? एक सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक होती है, नीज तक, घुटनों तक की एक लॉन्ग फ्रॉक होती है, ठीक है। की ड्रेस कौन सी होती है? कबाई, जो एक सिंगल पीस लॉन्ग फ्रॉक है, कहाँ तक की? घुटनों तक की, नीज तक की। अब ऑथर ने हमें एक और चीज़ बताई है कि जो ऑथर के बचपन में बेकर्स पता है क्या पहना करते थे? वो एक शर्ट पहना करते थे और साथ में एक ट्राउज़र पहना करते थे जो शॉर्टर देन होती थी फुल लेंथ वंस, यानी कि पैंट से थोड़ी छोटी होती थी एंड जो हाफ पैंट्स होती थी उससे लंबी। ये कंफ्यूज मत हो, ये ऑथर हमें बताना चाह रहे हैं कि जब वो छोटे थे ना तो उनके ज़माने में baker कबाई पहन के नहीं आते थे, वो यूजुअली क्या पहन के आते थे, एक शर्ट पहनते थे और साथ में केपरी पहनते थे। केपरी तुम्हें पता है ना, जो थोड़ी सी पैंट होती है हमारी, जीन्स होती है, जीन्स से थोड़ी ऊपर हो गई और जो निक्कर होती है, शॉर्ट्स होती हैं, उससे थोड़ी नीचे, तो केपरी पहन कर आते थे उनके ज़माने में कौन? बेकर्स, ठीक है। तो इसलिए ऑथर ने यहाँ पे क्या लिखा है देखो, केपरी को कि shorter than the full length ones, यानी कि जीन्स और पैंट से थोड़ी कम, और जो निक्कर होती है या जो शॉर्ट्स होती है उनसे थोड़ी लंबी। तो वो क्या होती है, केपरी होती है, हम लोग तो पहनते हैं वो। तो ऑथर बताते हैं कि उनके ज़माने में, ऑथर के चाइल्डहुड में baker वोर अ शर्ट और trouser shorter than the full length ones and the longer than the half pant, जिसको हमने अपनी लैंग्वेज में कह दिया केपरी। और यहाँ आप देख भी सकते हो फोटो में साफ साफ कि ये रहे baker जी, इनके हाथ में ये इनकी बास्केट बास्केट के साथ में ये वो स्पेशल बैम्बू जो झंग झंग आवाज़ करता है, और ये इन्होंने पहन रखी है केपरी, ये देख रहे हो, ये केपरी पहनी है इन्होंने, और ये इन्होंने शर्ट पहनी है। ये हो गए हमारे baker. और वो बताते हैं दैट अभी भी अगर गोवा में एक वो लोग जो हैं किसी को ऐसे कैपरी पहने हुए देखते हैं ना, तो वो उसको बोलते हैं ड्रेस्ड लाइक अ पैडर। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन हो जाए कि अगर अभी भी लोग जो है किसी को केपरी पहने हुए देखते हैं या अगर ऐसी पैंट पहने हुए देखते हैं जो shorter than the full length ones है and longer than the half ones, तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है ड्रेस्ड लाइक अ पैडर। क्यों? क्योंकि उनके ज़माने में जो है बेकर्स ऐसे कपड़े पहना करते थे। तो ये हो गया अबाउट द baker. अब baker के बारे में बता दिया, अब ऑथर आ गया baker प्रोफेशन पे कि baker कितनी कमाई करते थे। तो ऑथर बताते हैं कि baker ना कलेक्ट करते थे बिल्स को, पैसों को एंड ऑफ द मंथ में। ये नहीं रोज़ तुम पैसे दे रहे हो और जो है ब्रेड खरीद रहे हो, नहीं। जैसे दूध वाले का हिसाब होता है ना महीने के एंड में, वैसे ही बेकर्स जो ब्रेड बेचते थे उसका हिसाब महीने के एंड में लेते थे। और जैसे आपके घर में दूध का हिसाब एक कैलेंडर पे होता होगा, वैसे ही ऑथर बताते हैं जो दूध जो ब्रेड का हिसाब है हमारे घर में किसी भी एक दीवार पे जो है पेंसिल से कर लिया जाता था। Monthly account on some wall with pencil. तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि baker का अकाउंट घर में कहाँ बनाया जाता था, तो किसी भी दीवार पे पेंसिल से लिख लिया जाता था। अच्छा आज चार ब्रेड ली, आज तीन ली, आज दो ही ली, अरे आज नहीं ली, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। और ऑथर अब बताते हैं कि baker प्रोफेशन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था हमारे ज़माने में दैट baker और जो उनकी फैमिली है वो कभी भी स्टार्व नहीं करेंगे। स्टार्व मतलब भूखे नहीं सोए होंगे, क्योंकि रोज़ ब्रेड बिकती थी। और baker प्रोफेशन उस ज़माने में ना प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था। वो कहते हैं baker हो गए, उनकी फैमिली हो गई या उनके सर्वेंट हो गए, वो सब बहुत खुश रहते थे और प्रॉस्परस, प्रॉस्परस मतलब अच्छा खासा पैसा था उनके पास। क्यों? क्योंकि रोज़ वहाँ पे ब्रेड्स बिकती थी। और जो है वो कहते हैं इसका प्रूफ है कि बेकर्स हैप्पी होते हैं और प्रॉस्परस, खुश होते हैं, पैसे वाले होते हैं। उसका प्रूफ ये है कि आप बेकर्स को देख लेना, उनकी प्लम्प बॉडी जो है, जो भी baker उनको देखते थे अपने ज़माने में वो मोटे ताज़े होते थे, प्लम्प मतलब, ठीक है।
फैटी।
तो वो बताते हैं कि हमारे ज़माने में जितने भी baker होते थे थोड़े मोटे मोटे से होते थे। तो जैसे हम कहते हैं ना कि अगर किसी को मोटा कहते हैं वो कहते हैं अरे हम खाते पीते घर के हैं। तो एग्जैक्टली लाइक दिस ऑथर कहते हैं कि जो बेकर्स होते थे ना पैडर गोवा के, वो भी खुश रहते थे, उनकी फैमिली भी खुश रहती थी, उनके सर्वेंट भी खुश रहते थे और वो बहुत हैप्पी और प्रॉस्परस थे। उसका प्रूफ है उनकी प्लम बॉडी, जो वो इतने मोटे ताज़े हैं, उसे पता चलता है कि they live a very happy and a very prosperous life. Today jackfruit physical appearance compare with baker. अब इसका मतलब ये हुआ कि आज के ज़माने में अगर कोई मोटा सा होता है ना गोवा में, या फिर जिसकी जैक फ्रूट जैसी या प्लम सी फिगर होती है, थोड़े हैवी से होते हैं, तो उनको लोग कहते थे अरे तुम तो baker जैसे हो, तुम तो पैडर। तो इससे हम देख सकते हैं गाइस कि अभी भी गोवा में बेकर्स की कितनी इंपॉर्टेंस है।
जैसे हो।
और यहाँ पे आपका chapter a baker from goa हो गया है फुली कंप्लीट। तो एक बार चैप्टर को रिवाइज करते हैं। हमने पहले पढ़ा चैप्टर में पोर्चुगीज़ की इन्फ्लुएंस के बारे में और ये जाना कि अभी भी गोवा में बेकर्स की इंपॉर्टेंस है। देन हमने ऑथर के चाइल्डहुड के बारे में पढ़ा, कैसे सुबह सुबह baker आता था, झंग झंग आवाज़ उसके बैम्बू से आती थी एंड ऑल दैट। बच्चे खाने जाते थे ब्रेड्स को, बिना ब्रश करे बच्चे ब्रेड खाते थे। उसके बाद हमने पढ़ा मैरिजेस में ब्रेड की इंपॉर्टेंस। फिर हमने baker के बारे में पढ़ा, baker कैसे कपड़े पहनते थे, पेक्यूलियर ड्रेस कबाई याद रखना, और baker के ऑथर के चाइल्डहुड में baker वो कैपरी पहन के आते थे और शर्ट, ठीक है। और लास्ट में हमने पढ़ा baker एज अ प्रोफेशन, काफ़ी अच्छा खासा प्रॉस्परस बिजनेस था उस ज़माने में बेकर्स का। और यहाँ पे आपका छोटा सा क्यूट सा chapter a baker from goa complete हो गया है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ऐसे अगर आपको class 10 English के सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, टर्म 1 टर्म 2 दोनों एनसीईआरटी मैंने पूरी पढ़ा दिया, जाके आप पढ़ सकते हो। अगर इस चैप्टर के नोट्स चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, वो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। और अगर ये स्लाइड्स चाहिए, ये नोट्स चाहिए, डायरेक्टली आपको एक्सेस करनी है तो मेरी Instagram ID का लिंक गिवन है, वहाँ पे मैं ये सब अपलोड कर देती हूँ, आप सेव कर सकते हो अपने फ़ोन में। एंड ये कर देख लिया आपने या एनसीईआरटी पढ़ ली, एक ही बात है, ठीक है। तो with this bye bye, take care, best of luck, I will meet you in the next video.